आज हम बात करेंगे Liver Failure या Cirrhosis of Liver disease के बारे में। सो Liver Failure एक ऐसी बीमारी है कि ये एक दिन में जनरली नहीं होती है। Liver Failure को डेवलप होने होने में और इसको तीसरी चौथी स्टेज तक पहुंचने में सालों साल लग जाते हैं और और इसीलिए इस बीमारी को हम क्रॉनिक लीवर डिजीज़ के नाम से जानते हैं। मगर ऐसा नहीं है, इसकी एक्यूट कंडीशन भी होती है, हालांकि वो रेयर है, मगर ऐसे केसेस देखे गए हैं कि जो 24 घंटे से 48 घंटे के बीच से लेके हफ्ते भर के बीच बीच में ही उनका Liver Failure हो जाता है। हालांकि उनको पहले से कोई बीमारी नहीं थी, वो ड्रिंक नहीं करते, हेल्दी पीपल थे, लेकिन उसके बाद भी वो Liver Failure की स्टेज में चले जाते हैं। तो वो कारण क्या क्या है, क्यों ऐसा होता है? तो जनरली अल्कोहल को हमेशा से सबसे बड़ा कल्प्रिट माना गया है Liver Failure के लिए। तो वो लोग जो बहुत ज़्यादा और बहुत लंबे समय तक अल्कोहल का कंजम्पशन करते हैं, शराब का सेवन करते हैं, उनमें Liver Failure होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। उनके अंदर alcoholic liver disease डेवलप हो जाती है, जो Liver Failure का या liver cirrhosis का मुख्य कारण बनती है। उसके अलावा जो दूसरा कारण है वो कुछ वायरल इन्फेक्शंस या वायरल hepatitis है, जैसे hepatitis a है, hepatitis B, hepatitis C, hepatitis E। ये सारे hepatitis जो हैं ये दोनों तरह के कारण बन सकते हैं, एक्यूट Liver Failure का भी और क्रॉनिक Liver Failure का भी। Hepatitis बी के बहुत सारे मरीज़ होते हैं जो Liver Failure की तरफ बढ़ने लगते हैं अगर समय पे ध्यान ना दिया जाए या समय पे सही इलाज ना शुरू किया जाए। उसके अलावा जो तीसरा मुख्य कारण होता है वह है लाइफ स्टाइल, यानी कि हमारा जो लाइफ स्टाइल है जिसके कारण हमारा लीवर जो है वो फैटी लीवर में कन्वर्ट हो जाता है। मैंने इस पर डिटेल वीडियो बनाई है, आप वो वीडियो रिफ़र कर सकते हैं फैटी लीवर डिजीज़ के लिए, डिस्क्रिप्शन में आपको इसकी डिटेल मिल जाएगी। उसके अलावा जो दूसरे कारण हैं, कुछ और भी वायरल इन्फेक्शंस होते हैं, जैसे एक साइटोमेगालोवायरस जो है वो भी कारण बनता है, या कुछ केसेस में जो हर्पीज सिम्प्लेक्स है उसके कारण भी एक वायरस होता है, Liver Failure होने का डर रहता है। एक जो बड़ा कारण और होता है एक्यूट Liver Failure का, उसमें कुछ दवाइयाँ होती हैं और जो बहुत कॉमन है पैरासीटामोल। अगर पैरासीटामोल को जो उसकी प्रिस्क्राइब्ड डोजेज है अगर उससे ज़्यादा पैरासीटामोल ले लिया जाए तो ये एक्यूट Liver Failure का कारण बन सकता है। तो दोस्तों ये तो कुछ कारण थे जिनमें हमने मुख्य कारण भी और जो सेकेंडरी कारण होते हैं उनकी भी बात की। अब हम बात करते हैं कि इसकी स्टेजेस कितनी होती हैं। तो Liver Failure की मुख्यतः चार स्टेजेस हैं, जिसमें सबसे पहली स्टेज होती है इन्फ्लामेशन, यानी कि जो लीवर है उसके ऊपर स्वेलिंग या इन्फ्लामेशन आने लगती है। तो जितने भी hepatitis हैं, hepatitis का मतलब ही होता है इन्फ्लामेशन ऑफ लीवर, तो ये पहली स्टेज होती है इन्फ्लामेशन ऑफ लीवर। दूसरी स्टेज में लीवर के अंदर स्कारिंग शुरू हो जाती है या फाइब्रोसिस शुरू हो जाता है। और तीसरी स्टेज जो है उसको हम Cirrhosis of Liver के नाम से जानते हैं। और फोर्थ स्टेज जो है उसको हम एंड स्टेज लीवर डिजीज़ के नाम से जानते हैं। अब हम बात करते हैं कि इसकी सिम्टम्स क्या है, क्योंकि सिम्टम्स भी वैसे ही बढ़ते हैं जैसे जैसे इसकी स्टेजेस बढ़ती हैं। इनिशियली मरीज़ को नोज़िया, भूख का कम लगना, टायर्डनेस, ये सारे सिम्टम्स आते हैं। जैसे जैसे बीमारी आगे की तरफ बढ़ने लगती है तो फिर मरीज़ को jaundice डेवलप हो जाता है। जैसे जनरली hepatitis a और बी में तो बड़ा कॉमन है jaundice होना। तो यहाँ पे जब लीवर में इन्फ्लामेशन होने के बाद जब ये jaundice होना शुरू हो जाता है तो आइज़ का कलर येलो हो जाता है, जो स्किन का कलर है बॉडी का वो येलो हो जाता है, जो यूरिन है, पेशाब है, वो बहुत डार्क येलो कलर का आने लगता है। और उसके साथ साथ जो एब्डोमेन है वो फूलना शुरू हो जाता है, एब्डोमेन टेंस होना शुरू हो जाता है। और वहाँ पे एक टर्म होती है स्पाइडर नेवी। स्पाइडर नेवी हम ऐसे समझ सकते हैं कि जैसे मकड़ी के जाले होते हैं उस तरह के छोटे छोटे जो ब्लड वेसल्स हैं वो विजिबल हो जाती हैं एब्डोमेन के ऊपर। इसको हम स्पाइडर नेवी कहते हैं और ये बहुत बड़ा साइन है Liver Failure को पहचानने के लिए। इसके साथ साथ स्किन में ब्रूजिंग बढ़ जाती है, यानी कि स्किन के अंदर छोटे छोटे कुछ ब्लैक रेड कलर के स्पॉट्स दिखने लगते हैं। वो इसलिए होता है क्योंकि जब लीवर ठीक से काम नहीं करता, जब Liver Failure की स्टेज में जाता है तो लीवर के अंदर विटामिन के बनता है और जो ब्लड क्लॉटिंग फैक्टर्स है, जो हमारे अगर कहीं कट जाता है और जब ब्लड बह रहा होता है तो उस ब्लड को बहने से जब रोकते हैं वो फैक्टर्स, उनका प्रोडक्शन कम हो जाता है। तो हमारी बॉडी के डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गन से ब्लड की यूजिंग शुरू हो जाती है या ब्लीडिंग होने लगती है। ख़ास तौर से जो अल्कोहलिक मरीज़ हैं या जो alcoholic liver disease के मरीज़ हैं, उनके अंदर जो इसोफेगस के अंदर वेरिसीज होते हैं, उन वेरिसीज में ब्लीडिंग शुरू हो जाती है और मरीज़ को खून की उल्टियाँ भी आती हैं। कई बार मरीज़ को लेट्रिन में भी खून आता है या लेट्रिन ब्लैक कलर की आती है। अब क्योंकि ब्लीडिंग टेंडेंसी बढ़ गई है बॉडी की, तो जो इंटरनल ऑर्गन्स हैं वहाँ पे भी ब्लीडिंग का ख़तरा बढ़ जाता है और ऐसा होने से जो लंग्स हैं और जो किडनी है उनके फंक्शंस पे भी असर पड़ता है और वो भी फिर धीरे धीरे फेलियर की तरफ जाने लगते हैं। इसके साथ साथ जो विजिबल सिम्टम्स हैं वो होते हैं कि जब ये एब्डोमेन बढ़ रहा है तो वो क्यों बढ़ रहा होता है, क्योंकि जो एब्डोमेन है उसके अंदर एक झिल्ली होती है जिसको हम पेरिटोनियम कहते हैं। तो अगर पेरिटोनियम में इन्फ्लामेशन आ जाए, जिसको हम पेरिटोनाइटिस कहते हैं, तो यहाँ पे पानी का कलेक्शन और बढ़ना शुरू हो जाता है, यानी कि पेट के अंदर और ज़्यादा पानी भर जाता है और पेट बहुत बड़ा हो जाता है, बहुत ज़्यादा टेंस हो जाता है पेट जब एसाइटिस होता है। तो पेट के अंदर जब पानी भरता है, इस कंडीशन को हम एसाइटिस कहते हैं। और उसके साथ साथ पूरी बॉडी पे स्वेलिंग आने लगती है और जो बॉडी का निचला हिस्सा है, ख़ास तौर से जो पैर हैं, टांगे हैं, उनके ऊपर काफ़ी स्वेलिंग हो जाती है, जिसको हम एडिमा के नाम से जानते हैं। ये कुछ विजिबल साइंस होते हैं और ये सब तीसरी चौथी स्टेज में बहुत ज़्यादा विजिबल होते हैं। तो दोस्तों, हमने बीमारी को समझ लिया, जान लिया, लक्षण क्या है, कारण क्या है। अब बात आती है मुख्य पॉइंट की कि इसका इलाज क्या है। तो अगर मरीज़ फोर्थ स्टेज में चला जाता है तो एक ऑप्शन जो है वो लीवर ट्रांसप्लांट का है, जो फाइनली बचता है मरीज़ को बचाने के लिए। लेकिन अगर अभी हमने मरीज़ को पहले डायग्नोज कर लिया, मरीज़ अभी liver cirrhosis तक ही पहुंचा है, उसके आगे नहीं बढ़ा है या शुरुआती स्टेज में है, पहली दूसरी तीसरी की, तो हमारे पास बहुत कारगर ट्रीटमेंट है इसका। Herbal treatment is the best treatment for liver diseases, liver failure, even cirrhosis of liver. इसमें जो दवाइयाँ यूज़ की जाती हैं, कुछ एंटी इन्फ्लामेटरी कैटेगरी की होती है, कुछ डायरेटिक्स होते हैं, कुछ जो आ, हमारे लीवर के सेल्स होते हैं उनको प्रोटेक्ट करते हैं या लीवर टॉनिक के तौर पे काम करते हैं। तो जो सिंगल हर्ब्स हैं, बहुत सारे सिंगल सिंगल हर्ब्स को मिला के हम उनको कॉम्बिनेशंस में देते हैं, तो ये मुफरदात दवाइयाँ होती हैं, या फिर उनकी कुछ कॉम्पोजिशंस बना लेते हैं, इनको हम मुरक्कबात दवाइयाँ कहते हैं, ये दी जाती हैं। इनमें से जो बहुत कॉमन नाम है मैं आपको दो तीन बता देता हूँ, जैसे इसमें Kasni, Mako, दबीदुल वर्द, ये बड़े कॉमन नाम है और बड़े ही सटीक नुस्खे हैं ख़ास तौर से Liver Failure और Cirrhosis of Liver के लिए। तो अगर आपकी जानकारी में आपका कोई दोस्त, आपका कोई पड़ोसी Liver Failure की किसी स्टेज में है तो उसको आप रिकमेंड करें कोई यूनानी ट्रीटमेंट या आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट की तरफ जाए। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा लें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।